दोस्तों मैं हरिंदर वड़िया आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपनी यूटूब चैनल टेक्नोफन में जी हां आज हम बात करने वाले हैं ओपो रेनो जैड के बारे में जो इतने नया फोन लॉंच होने जा रहा है यह देखते हैं इंडिया के अंदर कब तक आता है कितनी इसकी प्राइज रहेगी उसके बारे में थोड़ा सा बात कर लें वैसे यह जो है एक मिड रेंज फोन यह रहने वाला है इसकी यादि स्पेकेशन की बात करें तो इसके अंदर जो है फरंट के अंदर हमें 32 मेगा फिक्शल का सैलफी कामरा इसके अंदर मिल जाता है जो कि हमें किसी पॉप अप के साथ नहीं मिलता है, इसके अंदर एक वाटर ड्रोप नोच हमें मिल जाती है, और ये 6.4 इंच की फुल HD प्लस डिस्पले के साथ आता है, यदि बात करें इसके रियर कैमरा सेटप की, तो इसके रियर में हमें जो है डूवल रियर कैमरा सेटप इसका मिल जाता है, 45 मेगा फिक्शल का इसका जो है प्राइमरी कैमरा सेंसर है और इसके साथ में 5 मेगा फिक्शल का राइड एंगल कैमरा सेंसर इसके अंदर हमें मिल जाता है, यदि बात करें इसके प्रोसेसर की तो इसके अंदर प्रोसेसर बड़ा ही कमाल का प्रोसेसर यूज किया गया है, MediaTek का Helio P90 प्रोसेसर इसके अंदर यूज किया गया है, यानि आपका gaming जो experience है, वो इसके अंदर काफी अच्छा आपका रहने वाला है, यदि बात करें, इस फॉन की बैटरी की तो इसके अंदर हमें मिल जाती है, 4035 मेच की पावरफुल बैटरी मिल जात एक तो इसका वेरेंट होगा, 6GB प्लस, 256GB एक इसका वेरेंट होगा, दूसरा इसका वेरेंट होगा, 8GB प्लस, 128GB और इसकी जो प्राइज रहेगी, वो प्राइज तक्रीबन 25,000 रुपए के आसपास इसकी प्राइज रहेगी, अभी देखना यह है कि ये फोन इंडिया के कि आप आता है, कब तक यह फोन इंडिया के अंदर आपाता है, अप मेरे को कमेंट बोक्स में लगे जरू बताएगा कि यह फोन आपको कैसा लगा, क्या आप इस फोन को लेना पसंद करेंगे, इस प्राइज रेंज के अंदर, इस स्पेसिफिकेशन के साथ, और हाँ एदि रेड बटन को प्रेस करके आप हमारे चनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और पास में आने वाले बैल आइकन को भी दबा दीजिएगा इससे आपको हमारे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी और हमें आपके लिए नए वीडियो लेकाने की हमत धन्यवाद